हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आप सबका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि हम 1000 स्क्वायर फीट घर में कितनी total brick number of bricks लगेंगी ये कैलकुलेट करेंगे बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही जल्दी। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल के आइकन को भी दबा लीजिए। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये एक प्रोसेस है और जिसके थ्रू हम टोटल bricks कैलकुलेट करेंगे। ये नंबर ऑफ bricks हमारी बेसिकली डिपेंड करती हैं हमारे मैप पे कि हमारे मैप में कितनी यूनिट्स हैं, यानी कि कितने रूम हैं, कितने बाथरूम और टॉयलेट और पूजा रूम है, कितने पार्टीशन हैं, नंबर ऑफ वॉल्स। ठीक है, तो उस पर ज़्यादा मैटर करता है। हर मैप का अलग अलग होगा, बट अप्रॉक्सीमेटली जो मैं निकाल के दूंगा इससे ज़्यादा नहीं लगेगा, क्योंकि मैंने मैक्सिमम यूनिट्स कवर कर रखी कि कुछ भी 1000 स्क्वायर फीट एरिया में कुछ भी कवर, मतलब ऐसा ना हो कि जो ना हो। ठीक है दोस्तों, तो चलिए सबसे पहले क्या करेंगे हम कि इसका 9 इंची और 4 इंची जो मैंने ब्राउन कलर से कलर कर रखा है वॉल्स को, वो 9 इंची wall है, ये हमारी 9 इंची wall है, और जो इनर साइड वॉल्स हैं वो सब हमारी 4 इंची wall हैं। ठीक है दोस्तों, तो क्या करेंगे इसका हम पहले तो 9 इंची wall की टोटल लेंथ कितनी है वो निकाल लेंगे, फिर 4 इंची wall की टोटल लेंथ कितनी है वो निकाल लेंगे। ठीक है दोस्तों, और फिर नंबर ऑफ डोर्स कितने हैं वो निकाल लेंगे, और क्या क्या साइज़ है, और नंबर ऑफ विंडोज़ कितनी है वो निकाल लेंगे, क्या क्या साइज़ है उनका, ये चीज़ें निकाल के रख लेंगे और जो जो कि हमारे कैलकुलेशन में काम आएंगे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों वैसे तो bricks निकालने के बहुत सारे मेथड हैं, मत बट मैं प्रैक्टिकली जो मेथड है और थोड़ा सा इजी है और वो मैं वो मेथड में डिस्कस करने वाला हूँ। जैसे कि वॉल्यूम अगर आप कैलकुलेट कर ले रहे हो टोटल वॉल्स का और brick wall से डिवाइड कर दे रहे हो तो आपको नंबर ऑफ brick मिल जाएंगे, या एरिया मेथड। इन दोनों मेथड्स पे मैंने वीडियो अपलोड कर रखी है अपने चैनल पे, आप लोग नीचे इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आप लोग वहाँ से इसे विजिट करके देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और ये एक क्विक मेथड है। ठीक है दोस्तों, क्विक मेथड, इसका भी मैंने एक वीडियो अपलोड किया, इसके थ्रू आप 30 सेकेंड में ही bricks कैलकुलेट कर सकते हो एक wall में कितनी है। ठीक है दोस्तों, तो हम क्विक मेथड से ही देखेंगे और ये मैक्सिमम अमाउंट ऑफ bricks निकालेंगे इसमें, जिससे कि इससे ज़्यादा आपके 1000 स्क्वायर फीट एरिया में नहीं लगेगी, ये मेरी गारंटी है। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले मैंने क्या किया है, लेंथ ऑफ wall कैलकुलेट कर ली है, तो जो कि one twenty five वन ट्वेंटी फीट है और लेंथ ऑफ चार इंची वॉल की जो है वन ट्वेंटी एट है। और उसके बाद नंबर ऑफ डोर साइज़ यानी कि जो नंबर साढ़े तीन यानी कि तीन फीट छः इंच गुड़े इंटू सेवन फीट के जो नंबर ऑफ डोर्स हैं वो सेवन है। और नंबर ऑफ डोर साइज़ जो कि ढाई फीट ढाई बाई सात यानी कि दो फीट छः इंच इंटू सेवन फीट के जो है वो नंबर ऑफ फोर हैं, ठीक है। ये मैंने चार्ट बना रखा, कैलकुलेट करने के बाद मैं इस, हम इसमें वैल्यू पुट करेंगे और टोटल अमाउंट कैलकुलेट करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो total bricks in nine inch wall में कितनी और लेंथ कितनी है हमारी 120 फीट है, ठीक है दोस्तों। इसको हम 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे यानी क्योंकि one feet is equal to twelve inch, ठीक है दोस्तों। तो ये one forty four one four four zero inch आ जाएगा, ठीक है। तो साइज़ कितना होता है, मान लीजिए कि अब हम इस साइज़ की बात कर रहे हैं, नौ इंच होती ना ब्रिक, ये इस फेस फेस की बात कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये नौ इंच होगा। तो फिर क्या करेंगे टोटल bricks के लिए, वो भी एक लाइन में, मतलब जैसे टोटल लेंथ तो हो गई, मान लीजिए लेंथ हमारी ये यहाँ से यहाँ तक 144 इंच है। अब इसमें जो एक लाइन में, ठीक है दोस्तों, यानी कि एक लाइन में कितनी bricks लगी होंगी, ठीक है दोस्तों। तो एक लाइन में कितनी bricks आ जाएंगी हमारी 160, ठीक है दोस्तों। तो इसको हम क्या करेंगे, क्योंकि नौ इंची वॉल है तो सेम पैरेलल दूसरी लाइन में भी सेम आएगी, चाहे वो जैसे मतलब जुड़ाई की जाए। तो दो गुणे सिक्सटी वन सिक्सटी कर देंगे तो तीन सौ बीस ईंटा आ जाएगी इन वन रद्दा, यानी कि एक लाइन में। तो अब हम जानते हैं एक फिट में चालीस लाइन्स होती हैं या रद्दे होते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दस फीट में कितने, सॉरी एक फीट में चार होते हैं, तो दस फीट में कितने हो जाएंगे, चालीस हो जाएंगे। तो हमने दस फीट की वॉल कंसीडर की है, तो इसका क्या three three twenty into forty is equal to करेंगे तो ये बारह हज़ार आठ सौ आ जाएंगी bricks, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं टोटल bricks इन चार इंची वॉल के लिए। तो लेंथ ऑफ bricks कितनी हो जाए है, मैंने बताया है वन ट्वेंटी एट है, इसको बारह से मल्टीप्लाई करेंगे पंद्रह सौ छत्तीस इंच आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। bricks in wall तो ये कितनी हो जाएगी पंद्रह सौ छत्तीस बटे नौ यानी कि एक सौ सत्तर ईंटा समथिंग आएगी, ठीक है दोस्तों। अब टोटल, क्योंकि ये चार इंची तो सिंगल अद्दा ही लगा हुआ होगा, तो इसको क्या करेंगे चालीस से मल्टीप्लाई कर देंगे और हमारा क्या है कितना लगभग में आ जाएगा छः हज़ार आठ सौ छब्बीस ईंटें आ जाएंगी, ठीक है दोस्तों। अब अगर हम अब इसमें जो डोर ओपनिंग्स हैं वो सब्ट्रैक्ट भी तो करनी पड़ेंगी, क्योंकि हम वहाँ पे तो कोई ईंटा लगा नहीं रहे, ठीक है दोस्तों। तो टोटल bricks इन ओपनिंग कितनी हो जाएगी, जो डोर है जिसका साइज जो है साढ़े तीन बाई सात फीट है, ठीक है दोस्तों। एक डोर में हम निकाल लेंगे, नंबर ऑफ डोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास bricks आ जाएंगे। तो साढ़े तीन को अगर हम इंच में कन्वर्ट करेंगे तो तीन फीट को करेंगे तो thirty six plus सिक्स इंच, ठीक है दोस्तों। तो ये कितना हो जाएगा, फोर्टी टू इंच आ जाएगा। तो forty two inch by नौ इंच यानी कि फोर पॉइंट सिक्स सिक्स, तो हम कम मान ले रहे हैं, ठीक है दोस्तों। इसको आप फाइव भी मान सकते हो, ऐसा कोई वो नहीं है, बट हम इसको थोड़ा सा कम ही मान ले रहे हैं, तो ये फोर आ जाएगा। फिर फोर इंटू, क्योंकि सात फीट है, ठीक है दोस्तों, तो सात फीट में कितने रद्दे हो जाएंगे, सात चौक अट्ठाईस यानी कि ट्वेंटी एट लाइन्स हो जाएंगी। तो ट्वेंटी एट से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो चार तीन ग्यारह, हाँ ठीक है, एक सौ बारह आएगा। और एक सौ बारह को हम फिर कितने नंबर ऑफ डोर्स थे, सेवन नंबर ऑफ डोर्स थे, तो उससे मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन हंड्रेड एट आठ एट्टी फोर यानी कि सात सौ चौरासी bricks हमारी आएंगे, ठीक है दोस्तों। अब हम देखते हैं number of bricks in door size ढाई फीट बाई सात, यानी कि ढाई फीट बाई सात फीट वाले डोर में टोटल BRICS सेम प्रोसीजर है, तो कितना आएगा, चार सौ अड़तालीस bricks आएंगी। आप लोग कैलकुलेट करके निकालिएगा, ठीक है दोस्तों, सेम आएगी, उसमें कोई वेरी, वेरी, वेरिएशन नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करें अगर total bricks consume by window, तो जो टोटल bricks हमारी विंडो में, विंडो साइज़ क्या है, रूम्स के लिए जो है वो six by five feet height है, मतलब छः बाई पाँच की है। ये एक स्टैंडर्ड होता है, सॉरी ये स्टैंडर्ड साइज़ होता है। और अगर ये, अगर ये विंडो लगा रहे हैं तो एक प्रॉपर लुक भी आता है आपके हाउस में, ठीक है दोस्तों। और थ्री बाई फाइव, तो थ्री बाई फाइव मतलब ये थ्री बाई फाइव हो गया, ठीक है दोस्तों। इनके तीन तीन यूनिट उस वाली ड्राइंग में लगे हुए थे, ठीक है, जो अभी मैंने आपको पहले दिखाया, ठीक है। तो टोटल bricks कितनी आ जाएंगे, सिक्स ट्वेंटी bricks आ जाएंगे, ठीक है। तो टोट-, अब मैं क्या कर रहा हूँ, टोटल bricks निकाल ले रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। तो टोटल bricks क्या है, नौ इंची wall, फोर इंची wall और बाकी जो सब्ट्रैक्ट करने हैं, यानी कि डोर्स की, विंडो की और तो डोर्स की और विंडो की और डोर्स के साइज़ दो वेरिएशन थे तो इसलिए दो हैं, ठीक। तो ये सत्रह हज़ार सात सौ चौहत्तर bricks आ जाएंगे, ठीक है दोस्तों। कितनी आएंगी, सत्रह हज़ार सात सौ चौहत्तर bricks. अब एक चीज़ और है इसमें, हम ये तो हमारे सुपर स्ट्रक्चर की बात हुई ना, यानी कि फाउंडेशन से ऊपर की बात। सुपर स्ट्रक्चर में हमारी इतनी bricks लगेंगी। अब हमें फाउंडेशन यानी कि न्यू की भी कैलकुलेट करनी है ना, तो bricks में क्या है, bricks इन फाउंडेशन तीन फीट डेप्थ, यानी कि अगर हमारे फाउंडेशन की डेप्थ तीन फीट है, ठीक है दोस्तों, तो उसको कैलकुलेट करेंगे तो टोटल लेंथ हमारी कितनी आएगी, वन थर्टी, क्योंकि हम जो फाउंडेशन है आउटर वॉल्स पे ही कराते हैं मैक्सिमम, जिससे कॉस्ट भी बच जाती है। और हम इनर वॉल्स पे अब अगर पिलर फाउंडेशन है तो इनर वॉल्स पे नहीं कराते हैं, सॉइल फिलिंग के लिए आउटर वॉल्स पे करते हैं, जिससे वो सॉइल को रोकती है, ठीक है दोस्तों। तो आउटर wall हमारी नौ इंची की होती है फाउंडेशन की, ठीक है।
तो क्या करेंगे, टोटल bricks कितनी आएंगी, अब आप कैलकुलेट कर लीजिए, 130 फीट आएगा और उसके बाद इसको 12 से मल्टीप्लाई करके ये और टोटल ये आप लोग कैलकुलेट कर लीजिएगा, सेम मैच करेगा। आप लोग कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं या कोई सजेशन है कि इस, कोई कन्फ्यूज़न है आप लोगों को तो आप उसे भी कमेंट कर सक कर सकते हो। अगर कोई टॉपिक आप लोगों को समझ नहीं आ रहा तो उस पर भी आप लोग कमेंट कर सकते हो कि ये मुझे समझ नहीं आ रहा है सर, या इस पर कुछ ऐसा कुछ, तो कोई क्वेश्चन रहेगा तो मैं उस टॉपिक पे भी आप लोगों को वीडियो अपलोड करा दूंगा। तो टोटल bricks कितनी हो जाएंगी, टोटल सुपर स्ट्रक्चर की और फाउंडेशन की ऐड करेंगे तो इक्कीस हज़ार नौ सौ चौंतीस bricks आ जाएंगी, ठीक है। तो हमारी कितनी bricks आई, इक्कीस हज़ार नौ सौ चौंतीस bricks. कितनी आई, इक्कीस हज़ार नौ सौ चौंतीस brick आई, ठीक है दोस्तों। अब अगर हम बात करें रेट की तो सात रुपये के हिसाब से, जैसे यहाँ पे जो bricks का रेट है, ठीक है दोस्तों, तो वो सेवन रुपीज़ है, ठीक है। तो वो सेवन रुपीज़ के हिसाब से इक्कीस हज़ार नौ सौ चौंतीस यानी कि एक लाख तिरपन हज़ार पाँच सौ अड़तीस रुपये की bricks हमारी लगेंगी, यानी कि टोटल जो bricks लगेंगी वो इक्कीस हज़ार नौ सौ चौंतीस bricks लगेंगी। दोस्तों ये वीडियो यहीं तक था, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आप लोगों को ये समझ में आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को Like, share एंड subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिए। लाइक करने से और कुछ नहीं होता दोस्तों, हमारा हौसला बढ़ता है कि हाँ हमने कुछ कंटेंट डिलीवर किया वो आप लोगों को समझ में आ रहा है, आप लोग इंटरेस्टेड हो इसमें, तो ये चीज़ होती है और कोई, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thank you for watching my video.